आज का बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार है। ये मिनटों में ही बनकर तैयार हो जाता है। तो welcome to my channel saritastylishdishes। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले सूजी लिया है, दो बड़े चम्मच, उसको अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है और एक कप लिया है मैंने इसमें यहाँ पर मुरमुरे। इनको हमें अच्छे से रोस्ट करना है, घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। ऐसे ही इसी तरीके से जैसे जैसे इनका थोड़ा थोड़ा सा कलर चेंज होने लगे, मतलब सूजी इसमें जो हमने डाली है वो हल्की सी जब तक पिंक हो तब तक हमें इन्हें ड्राई रोस्ट करके तैयार करना है। अब मैंने यहाँ बेसन लिया है, ये भी दो बड़े चम्मच लिया है, इसको भी हमें इसी के साथ पकाना है, मतलब तब तक जब तक इसका कलर हल्का सा ना आ जाए। और एक चम्मच इसमें डाला है मैंने सॉरी उसका चावल का आटा, जो राइस फ्लोर होता है वो आपको डालना है। और फिर जितना आपने ये सारी चीज़ें मिलाई हैं उसी हिसाब से पानी डालना है। पानी एक साथ ही आप नहीं डालेंगे, धीरे-धीरे करके इसमें पानी को ऐड करना है, क्योंकि जो हमारे मुरमुरे हैं उसके लिए पानी काफ़ी कम चाहिए होता है। एकदम से पानी का यूज़ आप ना करें। टोटल मिला के मैंने यहाँ सवा एक सवा बोल के आसपास पानी का यूज़ करके इसका डो बनाया है। तो इस तरीके से ये जो चीज़ें हैं थोड़ी हमारी अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गई हैं, पक चुकी हैं। Then हम इसमें पानी मिलाकर इसका एक अच्छा सा डो बनाएँगे। तो पहले ये थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अब इसी तरीके से मिक्स करके इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं और इसमें जो वेजीज वगैरह हम डालेंगे वो सब इनको चॉप करके तैयार कर लेंगे। तो ये जब ठंडा हो जाएगा तभी हम इसमें ऐड करेंगे नमक और मसाले और वेजिटेबल्स, तब हम इसकी टिक्कियाँ बनाएँगे। तो ये देखिए ये ठंडा हो रहा है। दूसरी तरफ हम फटाफट से तैयार कर लेते हैं सब्जियाँ। इसके लिए यहाँ पर मैंने देखिए पत्ता गोभी को लिया है, इसको आप छोटा-छोटा चॉप कर लेंगे या फिर ग्रेट कर लेंगे, आपको जो भी बेटर लगे। इसके साथ ही यहाँ गाजर एक ली है, थोड़ा सा अदरक लिया है और एक लिया है हरी मिर्च को। तो ये देखिए ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि जो ये गोभी होती है इसमें भी ऑलरेडी पानी होता है, गाजर में भी पानी होता है, तो आप पहले से ही बहुत ज़्यादा उसको लिक्विड करके ना रखें, उसको थोड़ा सा ड्राई रखें, क्योंकि इसका जो पानी है वो उसी में एब्जॉर्ब हो जाएगा और आपकी जो डिश है वो बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये मेरा सब कुछ तैयार हो गया है। अब फटाफट से जो ये प्याज है इसको भी चॉप कर लेंगे और जो अदरक है इसको भी हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे और हरी मिर्च भी इसमें कट करके डाल देंगे। अब ये सारी चीज़ें जब आपकी तैयार हो जाएँगी तब आप इसमें देख लीजिए जो वो आपका मिश्रण है वो ठंडा हो गया या नहीं। अगर ठंडा हो जाए तब आप इसमें उसको भी ऐड कर दीजिएगा। तो एक प्याज भी मैंने इसमें चॉप करके इस तरह से डाल दिया है। हरा धनिया डाल दिया है। अब हरे धनिया से क्या है, फ्लेवर बहुत ही अच्छा इसमें बन जाता है। इसके बाद बस अब हम देख लेते हैं कि ये ठंडा हो गया है। इस मिश्रण को अब हम इसमें मिक्स करके मिला देंगे। यकीन मानिए ये जो टिक्कियाँ हैं इतनी शानदार बनके तैयार होती हैं कि बड़ों से लेके बच्चे सबको पसंद आई थी और मैंने दो तीन बार इसको पहले बना के रखा है। अब हल्दी हाफ टी स्पून, इसके बाद जीरा हाफ टी स्पून और लाल मिर्ची पाउडर हाफ टी स्पून, इन सब के साथ हम इसको मिक्स कर देंगे। हाफ टी स्पून अजवाइन भी मैंने यूज़ कर लिया है। इसके बाद आप हाथों को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। डो हमारा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा थिक होना चाहिए। इसके बाद जब ये पूरा अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा then आप इसमें नमक ऐड करेंगे सबसे लास्ट में। और देखिए इस तरीके से नमक के साथ इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तब हम इस तरीके से इसके गोले के शेप बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि टेक्सचर कितना अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। ऐसा ही टेक्सचर हमें इसका प्रॉपरली चाहिए। तो बस ये तैयार हो गया है डो हमारा बनके। अब हम इसमें से गोले आप बड़े-बड़े से कट कर लें जैसे आपको पसंद हो। तो मैं इसमें थोड़े से बड़े-बड़े गोले कट करूँगी और इसको हम गोल-गोल घुमाने के बाद थोड़ा सा प्रेस करके टिक्की जैसा शेप दे देंगे। अगर कहीं से चारों तरफ से ये ब्रेक हो रहा है तो आप इस तरह से इसका शेप प्रॉपर दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे बनकर ये तैयार होते हैं और ज़्यादा समय नहीं लगता इन्हें बनाने में। तो इस तरीके से मैंने ये देखिए बॉल्स बनाकर इसके इस तरह से प्रेस करके फ्लैट कर दिए हैं और ये टिक्की का जैसा शेप देकर तैयार कर लिया है। तो आप भी इस तरीके से सारी टिक्कियों को एक साथ ही बनाकर तैयार कर लें पहले और फिर इनको हल्का सा शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करने की ज़रूरत है। तो ये सारी टिक्कियाँ मेरी बन चुकी हैं। अब मैं पैन में बस तेल को गर्म करने के लिए रख दूँगी। तो ये जो ऑयल है ये मिनिमम मिनिमम टेम्परेचर पे किया हुआ है मैंने, हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है इसको, आप स्लो टू मीडियम पे ही फ्राई करें। ये शैलो फ्राई कर रही हूँ और बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाएँगे। हल्का सा इनको ढक दीजिएगा जिससे कि ये अंदर तक प्रॉपरली अच्छे से पक्के तैयार हो जाएँ। तो आप देख सकते हैं जब एक तरफ से अच्छा सा कलर आ जाएगा देन हम दूसरी तरफ से इनको अलट पलट करते हुए मुश्किल से 10 मिनट लगते हैं इनको सेकने में और ये बहुत ही अच्छे से बनके तैयार हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं अब हम इन्हें बस फटाफट से अलटते पलटते सेक कर तैयार कर लेंगे। अब दूसरी तरफ से भी देखिए इस तरीके से सेक लीजिए इनको। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसको हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं और अगर आपके पास हरे धनिए की चटनी नहीं है तो आप टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखिए कम तेल में हमने कितना अच्छा नाश्ता बनाकर फटाफट से तैयार कर लिया है। मुरमुरे से ये हल्का फुल्का नाश्ता आप बच्चों के लंच बॉक्स के लिए या फिर सुबह के ब्रेकफास्ट के लिए या Evening Snacks किसी में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये तैयार हो गया है। मैं आपको एक कट करके भी दिखाऊंगी। ये अंदर से भी बहुत अच्छे बनकर तैयार हुए हैं और देखिए वॉइस कितनी अच्छे से इनमें आ रही है। That means बाहर से काफ़ी क्रिस्पी हैं। तो अंदर से भी देख लीजिए ये कितने सॉफ्ट और बढ़िया बनके तैयार हुए हैं। तो आप इस तरीके से खाइए, एंजॉय कीजिए। अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर कोई मेरी वीडियो से रिलेटेड कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलो भाई, मेरी डिश तो बन चुकी है, मेरा नाश्ता बन गया है। अब आप भी इसको एक बार बनाकर ज़रूर से देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा बनके तैयार होता है।